Rakhi Gulzar एक ऐसी अदाकारा जो अपनी मासूमियत से लोगों का दिल मोह लेती थी। एक्टिंग इतनी शानदार कि लोग उसके मुरीद हो जाते थे। पर्सनल लाइफ भी किसी फिल्मी स्टोरी से कम नहीं थी। 16 साल की उम्र में पहली शादी की, जो महज दो साल चल पाई। फिर उन्होंने पूरा फोकस अपने करियर पर किया और सत्तर के दशक की top actress की लिस्ट में शामिल हो गई। इसी दौरान उनकी शादी गुल, Gulzar से हुई, लेकिन ये लव स्टोरी भी पूरी नहीं हो पाई और बेटी के जन्म के एक साल बाद दोनों अलग रहने लगे, पर कभी तलाक नहीं लिया। Rakhi की सुपरहिट फिल्मों में से एक थी कभी कभी, जो कि यश चोपड़ा ने बनाई थी। Rakhi इस फिल्म में काम नहीं करना चाहती थी। दरअसल इस वक्त तक Rakhi की शादी Gulzar साहब से हो चुकी थी। Gulzar साहब ने साफ कह दिया था कि शादी के बाद Rakhi फिल्मों में काम नहीं करेगी। Rakhi ने भी Gulzar साहब की ये बात मान ली थी। कभी-कभी फिल्म की कहानी और गीत Rakhi को ध्यान में रखकर लिखे गए थे, इसलिए जब Rakhi ने फिल्म में काम करने से इनकार किया तो यश चोपड़ा ने कह दिया कि वो फिल्म बनाएंगे ही नहीं। इसी दौरान Rakhi प्रेग्नेंट भी हो गई, मगर बेटी के जन्म के बाद पति Gulzar से Rakhi के मतभेद होने लगे। पूरा दिन Rakhi घर में अकेले रहकर बोर हो जाती थी, जिस कारण वो फिल्मों में दोबारा वापसी करना चाहती थी। इन्हीं बातों को लेकर Rakhi और Gulzar साहब के बीच झगड़े होना शुरू हो गए। किस्सा ये भी है कि फिल्म आंधी के लिए Rakhi Gulzar साहब के साथ कश्मीर गई थी। एक दिन Gulzar साहब फिल्म स्टार संजीव कुमार और सुचित्रा के साथ बैठे हुए थे। संजीव ने खूब शराब पी ली और सुचित्रा के करीब आने लगे। बात तब बढ़ गई जब नशे में संजीव कुमार ने सुचित्रा का हाथ पकड़कर अपनी तरफ खींच लिया। सुचित्रा खूब गुस्से में थी तो Gulzar साहब उन्हें छोड़ने होटल में उनके कमरे तक गए। सुचित्रा के साथ बंद कमरे में बैठकर Gulzar उनका गुस्सा शांत कराने लगे। दो घंटे बाद जब Gulzar कमरे से निकले तो बाहर Rakhi दरवाजे पर खड़ी मिली, जो इतनी रात में पति को सुमित्रा के कमरे से बाहर आता देख भड़क पड़ी। इसके बाद दोनों के बीच खूब झगड़ा हुआ और इसी गुस्से के चलते Rakhi ने यश चोपड़ा से कह दिया कि वो कभी-कभी में काम करेगी और फिल्म कभी-कभी साइन कर ली। Gulzar साहब उनसे बहुत ज़्यादा नाराज हुए और दोनों, दोनों ने अलग रहने का फैसला कर लिया। फिल्म बनी और बहुत बड़ी हिट साबित हुई। फिल्म तो कामयाब हो गई, लेकिन Rakhi और Gulzar का रिश्ता इस फिल्म के बाद असफल हो गया। हालांकि दोनों ने कभी कानूनन तलाक नहीं लिया, लेकिन दोनों के दिल एक दूसरे को तलाक दे चुके थे।